हाथी घोड़ा पाल की जैकनैय लाल की देखे जनमाश्टवी का मौका है पस पूछ देर बात और जनमाश्टवी शुरू भाई उल्लास का पर्व है उल्लास का तेवहार है श्रीकृष्ण की भकति है तो आगे तो कुछ बच्ती ही नहीं है सुमवार को भगवान श्रीकृष मंदिर में कुरूना गाइडलाइन का पालन करते हुए श्रद्धाल हुए तोहार मनाएंगे जहां भक्तों में जन्रमाश्टुमी को लेकर रुट्सा है वहीं इस मंदिर की सरकारी अंदेखी पर थोड़ा मलाल भी है इस मंदिर पर हमारी यह खास रिपॉर्ट देख लिएज़ा है और 55 साल पुराना है मदन मोहन मंदिर 1665 में थी मंदिर के स्थापना मंदिर को नहीं मिल पाई राज के राज जिले के बोड़िया में है मंदिर आसारी से मैच 8 किलो मीटर है दूर जब जर्माष्ट में की बात हो और मदन मोहन का नाम जहन में नाय ऐसा हो नहीं सकता नाज़ानी राजी से मैच 8 किलो मीटर दूर बोड़े आबस्ती में ये मदन मोहन मंदिर स्थापित है जिसका निर्मान लक्ष्मी डालायम तिवारी ने 1665 में कराया इस मंदिर में राधा कृष्णी राजमान है जिनकी पूजा व्रिन्दावन की परंप्रा क्या नुरूप होती है इस मंदिर की कई मानिता है लोग प्रभू के प्रतियास्ता रख कर मनोकामनाये बुन की कामना करते हैं तो उनकी इच्छा पुन होती है करिव 356-360 साल पुराना मंदिर भगवान उस समय से यहां विराजमान है और भगतों के उपर अपना दयाद रिष्टी दिखाते रहते हैं भगतों को बहुत ही आस्था जुड़ी हुई है भगवान के प्रति इस मंदिर के प्रति और बहुत ही सरधा समरपन के साथ भगत यहा जनमाष्ट में हम लोगती सगस्त को मनार हैं और स्रीक्रिष्ण जनमाष्ट में के उपलक्ष में सबसे पहले स्रीमद भागवत महापारायन का आयूजन किया गया है इस मंदिर के निर्मार के एक अद्बुत कहानी भी है करिब साड़े 300 साल पहले छोटनाखपुर में ब्रामणों की खोर कमी थी उस वक्त रातु महाराजा को पुजाफार कराने में ब्रामणों की कमी खलती थी जिसको लेकर रातु महाराजा ने 56 ब्रामणों का जथा बैठक किये और एक निर्ने हुआ कि ए संपत्ति को बेच दिया जाए और इसे जो धन प्राप्ति होगा उससे एक राधा क्रिशन का मंदिर का निर्मान हो तो वही पैशा से उस समय उस संबत 1772 के पहले बनना शुरू हुआ और कंप्लीट संबत 1772 पे होने के बाद इस मंदिर का सुभारम हुआ छोटानागपूर के प्राचीन मंदिरों में एक है राची के बोड़या में इस्थित मदन मोहन मंदिर 355 साल पुराना इस प्राचीन मंदिर में भगवान कृष्ण और राधा विरजमान है जर्माश्टी भी के मोगे पर यहां पर विशेश और भव्य कारकरम आयुजित किये आते हैं लेकिन इस बार कोरोना की वज़त से ऐसा कोई भी कारकरम आयुजित नहीं होगा लिहाजा मंदिर में आकर भगवान की दर्शन और अराधना भक्त कर सकेंगे अपने सहोगी है मन्त के साथ मैं दीपकुराओं निवजिलबन भारत रांची तो भगवान श्रेक्रिशन आपके तमाम कारे सफल करें तमाम खुश्यों के द्वार आपके परिवार के लिए खुले जनवास्ट भी की तमाम लोगों को शुब कामना है इजाजत दीजिए नमस्कार जुहार